तो आपको जाना है वीडियो की डिस्क्रिप्शन।
तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को।
अब डिस्क्रिप्शन क्या होता है, आप जैसे पहले ये वीडियो देख रहे हो किसी भी, तो उसके नीचे आपको जाना है और वहाँ आपको लिंक मिल जाएगा।
तो पहला सबसे पहली बात आती है कि जो पानी होता है उसका सूत्र क्या होता है। तो पानी जो होता है उसका सूत्र होता है एच टू ओ, यानी कि हाइड्रोजन का आपके एच टू ओ दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन इसका होता है।
उस लिंक पर जैसे टैप करेंगे आप जाएंगे गूगल प्ले स्टोर पर, ठीक है। अब गूगल प्ले स्टोर पर जैसे ही जाएंगे दोस्तों, यहाँ पर आपको बोला जाएगा, यहाँ पर गूगल क्रोम में खोलेंगे तो आपको बोला जाएगा किससे आप खोलना चाहते हो, तो आप किसी को भी सेलेक्ट कर सकते हैं प्ले स्टोर का गूगल क्रोम को, और फिर आपको ये ले जाएगा प्ले स्टोर पर।
अब देखिए ये कहाँ पाया जाता है और कितना कितना पाया जाता है, ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। मानव शरीर के अंदर दोस्तों अप्रोक्स 65% हमारा जो शरीर होता है उसमें पैंसठ प्रतिशत दोस्तों जल का हमारा जो भाग रहता है, ठीक है।
तो प्ले स्टोर पर जाने के बाद आपको यहाँ पर इस ऐप को इंस्टॉल करना है टेस्ट बुक का, ठीक है।
हमारे शरीर में हड्डियाँ हैं, इनको अगर छोड़ दे जाए तो मोस्टली हमारे शरीर में आपका पानी ही रहता है, यानी कि आपके जल ही रहता है, यानी कि हमारे मानव शरीर में 65% दोस्तों आपके वाटर पाया जाता है।
मैं इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ। जैसे दोस्तों इसको आप इंस्टॉल करोगे, ओपन कर लेना है। अब देखिए सिक्योरिटी वेरीफाई होगा। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर लैंग्वेज सेलेक्ट करना पड़ेगा, लैंग्वेज सेलेक्ट करना है और यहाँ पर नीचे आपको साइन अप का ऑप्शन मिलेगा, साइन अप पे टैप करना है, ठीक है।
जबकि कुछ पेड़ पौधे ऐसे होते हैं जिनमें दोस्तों पचानवे प्रतिशत तक पानी पाया जाता है।
यहाँ आपको बेसिक डिटेल भर लेनी है, आपका name, email, mobile number, password.
अब इसका मुख्य स्रोत देख लेते हैं कि पानी जो होता है वो यहाँ पर कहाँ कहाँ पाया जाता है।
तो यहाँ पर मैं बताता हूँ, देखिए ये मेरा मोबाइल नंबर पहले से काम आ चुका है, तो मैं दूसरा नंबर यहाँ पे लगा देता हूँ।
अब देखिए मेनली जो आपका पानी है वो दोस्तों महासागरों में यानी कि ओशियन में 97.33% पाया जाता है, यानी कि जितना भी पानी है उसका लगभग 97.33% दोस्तों आपका महासागरों में पाया जाता है।
ये करने के बाद आपको यहाँ पर ओटीपी वेरीफाई करने को बोलेगा, लैंग्वेज सेलेक्ट करने के बाद अब आपको ऊपर थ्री डॉट मेन्यू दिख रही है, इस पर टैप करना है और आपको यहाँ पर नीचे रेफरल का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है।
उसके अलावा ध्रुवीय बर्फ के रूप में दोस्तों, ठीक है, पोलर आइस के रूप में और ग्लेशियर के रूप में आपके 2.04% पाया जाता है।
सेटिंग से ऊपर रेफरल का ऑप्शन है, रेफरल में जाने के बाद आपको एंटर your referral code पे जाना है और लगाना है I G G A T eight S बड़े अक्षरों में अंग्रेजी में, और रिडीम पे टैप करना है, ठीक है।
यानी दोस्तों अप्रोक्स एक परसेंट पानी है टोटल पानी का जो कि आपका अलवणीय है जिसको हम पीते हैं, ठीक है।
रिडीम पे जैसे टैप करोगे आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। तो आपको एक दिन का टैप, एक दिन का पास सेलेक्ट करना है, यहाँ पर कोड लगाना है वन डे पास, ठीक है।
ये मेनली आपको ध्यान रखना है। वैसे तो कहाँ पाया जाता है, कोई कहाँ जब पाया जाता है, लेकिन मेनली 97.33% महासागर में, ओशियंस में और पोलर आइस और ग्लेशियर के रूप में आपके 2.04% पाया जाता है।
क्या लगाना है, वन डी ए वाई पास, ठीक है, ये यहाँ पे लगाना है और अप्लाई कर देना है वन डी ए वाई पा पी ए डबल एस और अप्लाई करना है।
चलिए इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ देख लेते हैं, भौतिक गुण देख लेते हैं।
अप्लाई करने के बाद आपको फ्री एक तीन दिन का मिल जाएगा। बाई पास पे जैसे टैप करेंगे लोडिंग होगा और पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा।
अब देखिए पहला, ये रंगहीन होता है, मतलब इसमें कोई कलर नहीं होता है।
मतलब आपको तीन दिन का फ्री डेमो यहाँ से मिल जाएगा, जहाँ आपसे तीन दिन तक फ्री में दे सकते हो, ठीक है।
दूसरा, स्वादहीन होता है। स्वादहीन यानी कि आप पियेंगे तो ऐसा नहीं है कड़वा लगेगा, खारा लगेगा, मीठा।
ये सब करने के बाद आपको कुछ नहीं करना, बैग लेना है, ठीक है।
हालांकि वो अलग चीज़ है कि कुछ कुछ जगह खारा होता है, वो दोस्तों कई कारण होते हैं खारेपन के, वो चीज़ अलग है, लेकिन नॉर्मली जो पानी होता है दोस्तों, ठीक है, वो आपके स्वादहीन होता है, ठीक है।
और बैग लेने के बाद आपको होम पेज पे जाना है। होम पेज पर आप जाएंगे तो आपको ऊपर दिखाया जाएगा कि आपका तीन दिन का टेस्ट बुक है वो यहाँ पर आपका लागू हो गया। मतलब तीन दिन तक आप फ्री में कोई भी टेस्ट हो सकते हैं, वो यहाँ पर दे सकते हैं गाइस आराम से, ठीक है।
अगला, इसकी जो अवस्था होती है ठोस, द्रव, गैस तीनों के रूप में पाया जाता है, ठीक है। ठोस के रूप में, बर्फ के रूप में, द्रव में तो आप जानते हैं पानी के रूप में, और गैस के रूप में, वाष्प के रूप में, वेपर के रूप में ये पाया जाता है।
अब यहाँ पर देखिए मैं आपको थोड़ी देर के लिए खोल के दिखाता हूँ। आप एनटीपीसी का टेस्ट देना चाहते हैं तो एनटीपीसी मॉक टेस्ट में जैसे टैप करेंगे आपको बहुत सारे टेस्ट में फ्री मिल जाएंगे।
अगला, आपका जो पानी होता है उसमें दोस्तों हाइड्रोजन बंधन पाया जाता है, और हाइड्रोजन बंधन का कल मैंने आपको वीडियो बनाया था, तब आपको बताया था इसका और एक्सप्लेन करके।
आप किसी का भी दे सकते हैं। यहाँ पे पचपन सौ प्लस टेस्ट है, एसएससी, रेलवे, बैंक, बहुत सारे एग्जाम के, ठीक है, रीजनिंग के अलग है, मैथ्स के अलग है, कॉमन में भी अलग है।
चलिए, और यहाँ पर एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान रखनी है, यूनिवर्सल विलायक, यानी कि आपके सबसे अच्छा विलायक जो होता है वो पानी होता है, सार्वत्रिक विलायक, यानी कि मोस्टली दुनिया की सारी चीज़ें आपके <clears throat> पानी के अंदर घुल जाती हैं, यानी कि यूनिवर्सल और सॉलिड आपके विलायक बोलते हैं।
अब देखिए ये सब करने के बाद आपको क्या चीज़ करनी है, एक चीज़ ध्यान रखनी है। ये तो आपने डाउनलोड करके
विलायक जो होता है मतलब जो जो लोगों और चीज़ों को घोलता है, ठीक है, यानी कि जो विलय को घोलता है उसे बोलते हैं विलायक, यानी किसी भी चीज़ को घोलता है। तो पानी आपका होता है सार्वत्रिक विलायक, मतलब मोस्टली दुनिया में जो भी चीज़ें पाई जाती हैं मोस्टली पानी के अंदर घुल जाती हैं। इसकी जो प्रकृति रहती है गाइज वो होती है उभयधर्मी। उभयधर्मी का मतलब क्या होता है, अम्लीय भी होता है और क्षारीय भी होता है, मतलब दोनों के रूप में बिहेवियर करता है, ठीक है, इसलिए उसको बोलते हैं उभयधर्मी प्रकृति, ठीक है। अब देखिए एक चीज़ और ध्यान रखनी है, इसकी जो पीएच वैल्यू है वो मैंने यहाँ पर नहीं लिखी है, तो नॉर्मली जो पीएच वैल्यू होती है वो उसके सात होती है, ठीक है, यानी कि ये उदासीन प्रकृति का होता है, ना तो ये अम्लीय होता है ना ही क्षारीय होता है। चलिए अब इसकी संरचना की बात करते हैं तो ये इस प्रकार की इसकी संरचना पाई जाती है। और इसमें दोस्तों आपके हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन होते हैं। और इसमें दोस्तों बंद कोण जो होता है, मतलब दोनों हाइड्रोजन के बीच जो कोण होता है वो होता है 104 डिग्री और पाँच पाँच, एक सौ चार पॉइंट पाँच डिग्री, यानी कि साढ़े एक सौ चार डिग्री का कोण होता है। और इसकी जो ज्योमेट्री होती है वो गाइज होती है एंगुलर स्ट्रक्चर, यानी कि कोणीय संरचना इसकी होती है कोण की तरह, ठीक है। और आपको ये ध्यान रखना है बॉन्ड एंगल कितना होता है, 104.5 डिग्री, ठीक है। चलिए अब बर्फ़ के बारे में देखते हैं, आइस के बारे में देख लेते हैं। आइस के बारे में, बर्फ़ के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हम देख लेते हैं। पहली चीज़ होती है कि बर्फ़ जो होती है गाइस वो आपके नॉर्मली षटकोणीय ज्योमेट्री में होती है, मतलब आपके हेक्सागन के रूप में होती है ऐसे, ठीक है, एक्स हेक्सागन के रूप में बर्फ़ जो होती है वो पाई जाती है। अगला, बर्फ़ का जो डेंसिटी होता है, बर्फ़ का घनत्व होता है वो गाइस जल से कम होता है। और आपको पता है आर्किमिडीज ने सिद्धांत दिया था कि जो भी हल्की वस्तुएं होती हैं, ठीक है, वो पानी के अंदर तैरती हैं और जो भारी होती हैं वो गाइस डूब जाती हैं। तो बर्फ़ का घनत्व क्या होता है, पानी से कम होता है, इसलिए यह पानी की सतह के ऊपर दोस्तों तैरती रहती है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला मोस्ट इंपोर्टेंट चीज़ है कि शीतकाल के दौरान आपने देखे होंगे सर्दियों के दिनों में क्या होता है, कई आपके नदियाँ होती हैं, ठीक है, आपने देखा होगा उनके ऊपर बर्फ़ जम जाती है, है ना। हमारे राजस्थान में तो खैर जमती नहीं है, लेकिन कुछ ऐसे क्षेत्र होते हैं जम्मू कश्मीर, शिमला, इधर जहाँ पे बर्फ़ ज़्यादा पड़ती है, तो वहाँ पे क्या होता है गाइस, जो आपके नदी होती है कोई भी, तो वहाँ पर ऊपर बर्फ़ जम जाती है। तो वो बर्फ़ करती क्या है, अब अगर आप उस बर्फ़ को हटा दोगे ना ऊपर से, तो आपको नीचे पानी मिलेगा। मतलब क्या है, जो बर्फ़ होती है ना वो झीलों की सतह पर जम जाती है और अवरोधन का काम कर, वो ऊष्मा अवरोधन का काम करती है, मतलब थर्मल इंसुलेशन का काम करती है। मतलब ऊपर से क्या करती है, वो हीट को अंदर अंदर से पकड़ के रखती है, मतलब हीट को निकलने नहीं देती। यानी कि अगर आप उस बर्फ़ को हटा दोगे तो उस बर्फ़ के नीचे आपको पानी मिलेगा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं बर्फ़ के बारे में कि एक्स किरण परीक्षण किया गया था, यानी कि एक्स किरण जब गिराई गई, एक्सरे उनके ऊपर गिराई गई बर्फ़ के कणों के ऊपर, तो यहाँ पर यह पता लगा कि जो बर्फ़ की संरचना होती है, बर्फ़ की जो ज्योमेट्री होती है, बर्फ़ की स्ट्रक्चर होती है गाइज, उसमें एक ऑक्सीजन से आपके चार हाइड्रोजन के परमाणु जुड़े होते हैं। ये भी पूछ लिया जाता है कि बर्फ़ में एक ऑक्सीजन से कितने हाइड्रोजन जुड़े होते हैं, तो चार जुड़े होते हैं। चलिए इसके बाद देखते हैं कि वाटर के टाइप क्या हैं, वाटर कितने प्रकार का होता है, यानी कि पानी कितने प्रकार का होता है। तो दोस्तों पानी है मेनली तीन प्रकार का होता है, भारी जल, कठोर जल और मृदु जल, यानी कि हैवी वाटर, hard water और soft water. चलिए देखते हैं एक एक के बारे में। तो पहला होता है हैवी वाटर। अब हैवी वाटर क्या होता है, इसको भारी जल भी बोलते हैं। अब देखिए ये होता है ड्यूटीओ, यानी कि ड्यूटेरियम का ऑक्साइड जो होता है गाइज, इसे ही भारी जल बोलते हैं, ठीक है। अब इसका उपयोग आपको ध्यान रखना है, उपयोग कहाँ किया जाता है। अब दोस्तों एक परमाणु भट्टी होती है, न्यूक्लियर फर्नेस होता है दोस्तों, उसमें क्या होता है कि हम बहुत उच्च तापमान प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। आपकी जो परमाणु भट्टी होती है उसका उपयोग उच्च ताप प्राप्त करने के लिए किया जाता है, हाई टेम्परेचर आप उससे प्राप्त कर सकते हो। लेकिन क्या होता है, हमको कुछ ऐसे पदार्थों की आवश्यकता होती है जो कि जो अभिक्रिया होती है ना, उसमें यूरेनियम पदार्थ लिया जाता है। तो यूरेनियम क्या होता है, बहुत ही आपका अभिक्रिया करता है तो बहुत ही ज्वलनशील होता है, इसकी जो ऊष्मा बहुत ज़्यादा निकालता है। तो अगर ऊष्मा मतलब अभिक्रिया करते समय कुछ भी गड़बड़ हो जाती है ना गाइस, तो उसको कंट्रोल करने के लिए, ठीक है, कैडमियम की छड़ का उपयोग किया जाता है और भारी जल का डी टू ओ का उपयोग आपके मंदक के रूप में किया जाता है, मतलब डाइल्यूएंट डाइल्यूएंट के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। आपको ध्यान रखना है, बस इतना ध्यान रखना है। हैवी वाटर होता है, उसका सूत्र क्या होता है, डी टू ओ, और इसका यूज कहाँ किया जाता है, परमाणु भट्टी के अंदर। दूसरा होता है hard water, यानी कि कठोर जल।
कठोर जल क्या होता है? ऐसा जल जो कि साबुन के साथ आपके झाग नहीं देता, यानी कि आप साबुन उसमें लगाएंगे तो साबुन में काम नहीं करता है और वो पानी के वो आपके साबुन के साथ झाग नहीं देता अधिक मात्रा में, ऐसे पानी को बोलते हैं दोस्तों hard water. क्या बोलते हैं दोस्तों? Hard water. अब देखिए hard water आपके दो प्रकार का हो सकता है, पहला या तो अस्थायी कठोरता और या स्थायी, मतलब या तो टेम्परेरी उसमें हार्डनेस हो या फिर दोस्तों परमानेंट हार्डनेस हो। तो देखिए तो टेम्परेरी हार्डनेस होती है, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि टेम्परेरी हार्डनेस होती है वो किस किस की होती है, तो आपके कैल्शियम के हाइड्रोजन कार्बोनेट, ठीक है, कैल्शियम के हाइड्रोजन कार्बोनेट और मैग्नीशियम के हाइड्रोजन कार्बोनेट होते हैं वो दोस्तों अस्थायी कठोरता यानी कि टेम्परेरी हार्डनेस देते हैं पानी के अंदर, ठीक है। और जो परमानेंट हार्डनेस होती है वो होती है आपके कैल्शियम मैग्नीशियम के सल क्लोराइड से और कैल्शियम मैग्नीशियम के सल्फेट से, ठीक है। तो आपको ध्यान रखनी है, अगर पूछे कि परमानेंट हार्डनेस होती है वो किसकी वजह से होती है, तो आपके हाइड्रोजन कार्बोनेट की वजह से, और जो परमानेंट कठोरता होती है ये टेम्परेरी होती है, जो परमानेंट होती है वो गाइज होती है क्लोराइड और आपके सल्फेट की वजह से। चलिए अब इनको दूर करने का तरीका देखते हैं कि दोनों का, कि टेम्परेरी को और परमानेंट जो हार्डनेस होती है वो कैसे दूर करते हैं। तो देखिए सबसे पहले देखते हैं यहाँ पर टेम्परेरी जो हार्डनेस होती है उसको कैसे हटाते हैं। तो पहला मेथड है यहाँ पर उबालना, यानी कि बॉइलिंग करके, यानी कि आप मेनली अगर जो भी आपको hard water दे रखा है, ठीक है, मान लीजिए ये मैग्नीशियम का हाइड्रोजन कार्बोनेट है, अगर इसको डाइवर उबालेंगे मतलब गर्म करेंगे दोस्तों, तो यहाँ पर देखिए कार्बन डाइऑक्साइड गैस अलग हो जाएगी और मैग्नीशियम का आपका हाइड्रोक्साइड बन जाएगा। तो पहला मेथड तो ये बिल्कुल सिंपल सा उबालना, ठीक है, मतलब इसको बॉईल करके भी डायरेक्ट हम कर सकते हैं। दूसरा मेथड है Clark method, ठीक है, क्लार्क विधि। इसमें क्या करते हैं दोस्तों, जो बुझा हुआ चूना होता है, है ना, जो होता है C A O, calcium carbonate, calcium oxide जो होता है, ठीक है, इसको बोलते हैं वो अच्छा बुझा हुआ चूना, तो कैल्शियम इसको बोलते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, ये होता है आपका बुझा हुआ चूना। एक होता है बिना बुझा हुआ चूना, इसको बोलते हैं कैल्शियम ऑक्साइड। तो आपसे ये पूछा है, देखिए क्लार्क विधि में क्या करते हैं तो बुझा हुआ चूना मतलब कैल्शियम जो आपका हाइड्रोक्साइड होता है, इसकी अभिक्रिया जो आपका hard water उससे कराते हैं, ठीक है, इससे अभिक्रिया कराते हैं तो ये अभिक्रिया होती है, मतलब ये जल आपका प्राप्त हो जाता है मेल शुद्ध, ठीक है। तो ये आपकी मेथड है क्लार्क विधि। बस आपसे ये पूछ लिया जाता है कि क्लार्क विधि जो होती है उसमें अस्थायी कठोरता को दूर करने के लिए क्या करते हैं, तो आपको ध्यान रखना है बुझा हुआ चूना उसके साथ मिलाते हैं, जो भी कठोर जल होता है उसके साथ। अब देखते हैं स्थायी कठोरता होती है उसको कैसे दूर करें। देखिए पहला मेथड है धावन सोडा मिलाकर, ठीक है, धावन सोडा, धावन सोडा यानी कि आपके सोडियम, अच्छा क्लोराइड गलत लिख दिया मैंने, सोडियम कार्बोनेट लिखता हूँ, ठीक है, गड़बड़ हो गया, सोडियम कार्बोनेट, ठीक है, इसको बोलते हैं धावन सोडा यानी कि वॉशिंग सोडा। तो वॉशिंग सोडा अगर आप मिलाओगे, देखिए ये मान लीजिए ये आपका हा, क्या है, भारी जल है, ठीक है, इसमें आपके मैग्नीशियम क्लोराइड मिला हुआ है, तो जब जब इसमें आप धावन सोडा मिलाएंगे आपके सोडियम कार्बोनेट, तो दोस्तों आपके इस प्रकार से मैग्नीशियम कार्बोनेट और NaCl ये अलग अलग हो जाएंगे। तो इस प्रकार से दोस्तों पहला मेथड है धावन सोडा मिलाकर, ठीक है। दूसरा मेथड है कैलगोन विधि। कैलगोन विधि हम क्या करते हैं, देखिए ये कैलगोन, कैलगोन होता क्या है, सोडियम का जो हेक्सा मेटाफॉस्फेट होता है ना, उसको बोलता है कैलगान, ठीक है, कैलगान मेथड है। कैलगान किसको बोलते हैं, सोडियम हेक्सा मेटाफास्फेट, इसको बोलते हैं केलगोन। जब केलगोन को आपके hard water में मिलाया जाता है दोस्तों, तो ये क्या करता है, उसकी हार्डनेस को खत्म कर देता है। रिएक्शन बहुत ही कठिन है और पूछी भी नहीं जाती है, क्योंकि ये इलेवंथ का टॉपिक है ऑलरेडी, तो आपको इतनी चीज़ देखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ग्रुप डी में दोस्तों आपके टेंथ तक का ही आता है। चलिए अगला जो मेथड है वो है आयन विनिमय विधि, यानी कि आयन एक्सचेंज मेथड। इसमें क्या करते हैं दोस्तों, इस मेथड को जियोलाइट या परम्यूटिट विधि बोलते हैं, परम्यूटिट मेथड बोलते हैं, और इसको जियोलाइट मेथड भी बोलते हैं। इसमें क्या करते हैं, इसमें दोस्तों सोडियम एलुमिनी सिलिकेट जो होते हैं इसको hard water में मिलाते हैं। क्या करते हैं, सोडियम एलुमिनो सिलिकेट, यानी कि सोडियम एलुमिनो और सिलिकेट, ठीक है, इसको यहाँ पर मिलाया जाता है आपके hard water में, तो उसकी हार्डनेस उसको ख़त्म हो जाती है। चलिए अगला देखते हैं संश्लेषित रेजिन विधि। दोस्तों ये मेथड बहुत ही लेंदी है, बहुत सारी चीज़ें मिक्सअप होती है, बस आपको ध्यान रखना है ये एक मेथड होता है आपके जो परमानेंट हार्डनेस होती है उसको हटाने का, ठीक है। बहुत डिटेल से था, ठीक है, इसलिए मैं आपको नहीं बता रहा, बस आपको ध्यान रखना है कि ये आपके मेथड होता है। बस पूछ लिया जाता है कि कौन सी विधि होती है, तो आपको ध्यान रखना है कि संश्लेषित रेजिन विधि भी आपके एक होती है जिससे हार्डनेस होती है उसको हटाया जाता है। चलिए अब हम देखते हैं पानी के बारे में। अब देखिए ये हो गया hard water, तो एक soft water और होता है। soft water क्या होता है, जो आपके पानी, ऐसा पानी जो आपके साबुन के साथ अधिक मात्रा में झाग देता है, फोम बनाता है, उसे बोलते हैं दोस्तों आपका soft water. चलिए अब हम देखते हैं पानी के बारे में कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट, जैसे कि पहला पहला फैक्ट देखते हैं। देखिए पहला यहाँ पर देखते हैं कि जड़ों के द्वारा पानी के अवशोषण की प्रक्रिया को क्या बोलते हैं, ठीक है। यानी कि हमारे जो पेड़ पौधों की जड़ होते हैं ना गाइस, वो क्या करती है, पेड़ पौधों की जड़ होती है वो पानी को खींचती है, यानी कि अवशोषण करती है, अब्सोर्ब अब्जॉर्ब करती है, ठीक है। तो अवशोषण की जो प्रक्रिया होती है इसको क्या बोलते हैं, तो इसको बोलते हैं बोलते हैं गाइस परासरण, ठीक है, ऑस्मोसिस। बहुत बार पूछा गया है किस प्रक्रिया के द्वारा पेड़ पौधे जड़ों के द्वारा पानी को ऊपर की ओर खींचते हैं, ठीक है, तो ऑस्मोसिस प्रक्रिया के द्वारा करते हैं। और आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है, आरओ जो आता है, यानी कि आपने देखा होगा पानी, ठीक है, पानी जो होता है गाइस, ठीक है, आप पानी जो होता है हम पीते हैं तो आरओ कैंट आता है जो कि पानी को साफ करता है, आपने देखा होगा, सुना होगा, टीवी में बहुत सारे ऐड आते हैं। तो आरओ जो होता है उसकी फुल फॉर्म आपको ध्यान रखनी, इसको बोलते हैं रिवर्स ऑस्मोसिस। क्या होती है, रिवर्स ऑस्मोसिस, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूछ ली जाती है। चलिए अगला जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो आपको ध्यान रखना है कि समुद्री जल में क्या होता है गाइस, आपको पता है NaCl होता है, ठीक है, और MgCl2 होते हैं। तो होता क्या है कि एक जीव होता है जिसको बोलते हैं पोलिप, क्या बोलते हैं, पोलिप। तो ये जीव क्या करता है दोस्तों, समुद्री जल से क्लोरीन जो आयन होता है ना Cl माइनस, इसको दोस्तों ग्रहण कर लेता है, मतलब इसको ले लेता है। तो दोस्तों क्या बच जाता है फिर, जो समुद्र होता है उसमें Na प्लस, और दोस्तों Na प्लस के कारण ही समुद्र के अंदर जो खारा पानी होता है, है ना, साल्ट वाटर होता है, इसी की वजह से होता है। तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि समुद्री जल से क्लोरीन आयन जो होता है इसको कौन ग्रहण करता है, तो पोलिप जीव होता है, एक एनिमल होता है पोलिप, वो यहाँ पर ग्रहण करता है। चलिए एक और देख लेते हैं, यहाँ पर देखिए कुल्फी जो मिश्रण होता है, कुल्फी, तो कुल्फी में आपको मैंने उस टाइम में बताया था, नमक वाला चैप्टर पढ़ाया था, है ना, तो उस समय आपको बताया था महत्वपूर्ण यौगिक, तो उसमें बताया था कुल्फी जो बनाने वाला होता है क्या, क्या करता है, बर्फ, आप क्या करता है इस बर्फ जो होती है उसके ऊपर NaCl का हिम मिश्रण लगाता है, मतलब उसके बाहर NaCl यानी कि नमक लगा देता है, जिससे क्या होता है गाइस, आपका नमक क्या करता है, उसको ऊष्मारोधी बनाए रखता है, मतलब क्या करता है, पिघलने नहीं देता है। तो ये था आपके जल के बारे में। अब हम देखते हैं साबुन और अपमार्जक के बारे में, ठीक है। तो चलते हैं साबुन और अपमार्जक के बारे में। तो चलिए अब हम देख लेते हैं साबुन और अपमार्जक यानी कि soap और detergent के बारे में। तो यहाँ पर पहली चीज़ आपको ध्यान रखनी है, detergent शब्द जो होता है गाइज वो आपके लैटिन भाषा से आया हुआ है, जिसका नाम, जिसका अर्थ होता है टू वाइप क्लीन, यानी कि किसी चीज़ को साफ करने वाला, ठीक है। तो अपमार्जक और साबुन होते हैं, इनको बोलते हैं आपके साफ करने वाले पदार्थ। तो पहला पढ़ते हैं हम soap के बारे में, साबुन के बारे में। देखिए साबुन है सबसे पुराना अपमार्जक होता है, ठीक है। ये दीर्घ श्रृंखला वाले, ठीक है। पहला क्वेश्चन यही पूछा कि साबुन क्या होता है, तो साबुन के अंदर आपको ध्यान रखना है तो गाइज क्या ध्यान रखना है कि साबुन जो होता है कार्बन की बहुत बड़ी इसमें श्रृंखला पाई जाती है, मतलब कार्बन 12 से लेकर कार्बन 18, ठीक है, इतनी लंबी कार्बन श्रृंखला पाई जाती है। तो साबुन होते क्या है गाइज, मेनली आपके लंबी कार्बन श्रृंखला वाले वसा अम्ल होते हैं। अगर एक लाइन में बोलूँ कि साबुन क्या होते हैं, लंबी कार्बन श्रृंखला वाले वसा अम्ल होते हैं, ठीक है। अब साबुन बनाते कैसे हैं, तो वसा अम्लों की क्रिया सोडियम हाइड्रोक्साइड से या पोटेशियम हाइड्रोक्साइड से कराई जाती है, तो दोस्तों साबुन बनता है। और इस प्रेस, इस प्रोसेस को बोलते हैं साबुनीकरण, यानी कि साबुन बनाने की जो प्रक्रिया है इसको बोलते हैं साबुनीकरण। कैसे बनाते हैं चलिए देख लेते हैं। देखिए ये आपके वसा अम्ल हैं, ठीक है, इसमें आपके कार्बन 12 से कार्बन 17, मतलब बहुत बड़े बड़े कार्बन इसमें लिए गए हैं। तो जब इनकी अभिक्रिया सोडियम हाइड्रोक्साइड या आपके पोटेशियम हाइड्रोक्साइड से कराते हैं तो दोस्तों होता क्या है, देखिए ये रिएक्शन को आप अच्छे समझिए क्या करते हैं। देखिए ये OH है ना, ये OH, ये OH क्या करता है आपके यहाँ से ब्रेक होता है, देखिए यहाँ से देखिए इधर यहाँ से ब्रेक होगा आर, यहाँ से देखिए ये यहाँ से ब्रेक हो जाता है तो R C double O N A, ठीक है, ये आपको पीछे आर सी डबल ओ और ये एन ए जुड़ जाता है, मतलब तीन तो R C double O N A बन जाता है। और यहाँ पर C S C H two O H, C H C H O H और सी एच टू एच, ये ग्लिसरॉल बन जाता है। तो यहाँ पर ये जो होता है R C double O N A, इसको बोलते हैं साबुन, यानी कि नॉर्मली साबुन का सूत्र होता है सी सत्रह एच पैंतीस सी डबल ओ एन ए। अगर मैं डायरेक्ट बोलूँ कि साबुन का सूत्र बताइए तो ये होता है सी सत्रह एच पैंतीस C double O N A, ठीक है। अब आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है बस। अब देखिए एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि यहाँ पर केवल उच्च वसा अम्लों के सोडियम और पोटेशियम लवणों से ही साबुन जो बनते हैं वो जल में विलय होते हैं, ठीक है। अब लेकिन आपको पता होगा शैम्पू बनाते हैं, लेकिन कुछ साबुन ऐसे होते हैं शैम्पू बना लेते हैं और कुछ शेविंग के भी साबुन बनाते हैं। तो दोस्तों उनके लिए आपको ध्यान रखना है पोटेशियम का उपयोग किया जाता है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि यहाँ पर जो आपके शेविंग या शैम्पू बनाने में किसका उपयोग किया जाता है, तो पोटेशियम का उपयोग किया जाता है। और कुछ साबुन ऐसे आते हैं जो पारदर्शी होते हैं, ट्रांसपेरेंट होते हैं, जैसे कि आपका बहुत सारे आते हैं, ठीक है, पल्स का, पेयर्स, पीएस का आता है, ठीक है। तो आपने देखा होगा उसमें ग्लिसरीन का उपयोग किया जाता है, या आपको ध्यान रखना है ग्लिसरीन का उपयोग होता है पारदर्शी साबुन, मतलब जिनमें आर पार दिखता है ना, उनको बनाने में ग्लिसरीन का उपयोग किया जाता है। चलिए।
यहाँ पर देखिए वही चीज़ है, मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताई थी जो मृदु जल होता है कठोर जल, उसके बारे में। देखिए साबुन मृदु जल में काम करता है लेकिन कठोर जल में काम नहीं करता। क्यों नहीं करता? क्योंकि कठोर जल में कैल्शियम के और मैग्नीशियम के आयन होते हैं जो क्या करते हैं, जब आपके रिएक्शन करते हैं तो सोडियम को तो हटा देते हैं और खुद गाइज उनके साथ जुड़ जाते हैं, ठीक है। तो साबुन के बारे में ये आपको ध्यान रखना है। अब अपमार्जक के बारे में देखते हैं, अपमार्जक क्या होते हैं। दोस्तों अपमार्जक होते हैं तो साबुन की तरह ही है, लेकिन दोस्तों साबुन जो होता है वो आपके कठोर जल में काम नहीं करता है, इसलिए हम क्या करते हैं, अपमार्जक का उपयोग करते हैं। अब अपमार्जक क्या होते हैं? अपमार्जक होते हैं सोडियम के एल्किल सिलिकेट। क्या होते हैं? सोडियम के एल्किल सल्फेट या सोडियम के एल्किल बेंजीन सल्फोनेट, ये इनके आपके बने होते हैं आपके अपमार्जक, ठीक है। अब देखिए आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि अगर हम अपमार्जक का उपयोग करेंगे यानी कि detergent का उपयोग करेंगे तो इससे हमारे कपड़े तो जल्दी साफ हो जाएंगे, यानी कि hard water में काम तो करता है, लेकिन दोस्तों इससे एक समस्या हो जाती है जिसे बोलते हैं जल प्रदूषण की समस्या, ठीक है। तो जल प्रदूषण की समस्या आपके इससे आ जाती है। अब चलिए यहाँ पर हम देखते हैं कि किस प्रकार से हम जो आपका साबुन है वो काम करता है, ठीक है। यानी कि साबुन के द्वारा जो सफाई होती है किस प्रकार से की जाती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए अब देखिए आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि कोई भी सफाई होती है उसके वो कोई भी आपके गंदगी होती है, यानी किसी भी कपड़े के ऊपर गंदगी लगी होती है तो दोस्तों उसके चारों ओर क्या करती है, मिसेल बनती है। मिसेल क्या बोलते हैं, झाग बनते हैं ना, कपड़े धोते हैं झाग बनते हैं साबुन से, उन्हें बोलते हैं झाग, ठीक है, वो उसे बोलते हैं मिसेल। तो सबसे क्या होता है, ये आपका साबुन होता है सी सत्रह एच पैंतीस डबल सी सत्रह एच पैंतीस सी डबल ओ एन ए। इसके दो भाग होते हैं, एक तो होता है सी सत्रह एच पैंतीस सी डबल ओ माइनस और एक होता है एन ए, ठीक है। तो इसके दो भाग होते हैं, ठीक है। तो इस वाले जो भाग होता है जो जिसमें आपके सी सत्रह एच पैंतीस है ना, ये वाला, ठीक है, इसमें सत्रह कार्बन जुड़े हुए हैं, इसको बोलते हैं हाइड्रोजन वाला भाग। क्या बोलते हैं दोस्तों, हाइड्रोजन कार्बन वाला भाग, हाइड्रोकार्बन वाला भाग। और जो दूसरा होता है दोस्तों आपके सी डबल ओ माइनस, ठीक है, इसको बोलते हैं ध्रुवीय भाग या जल स्नेही भाग, और इसको बोलते हैं हाइड्रोजन भाग या जल विरोधी भाग। ये आपको ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से पूछ लिया जाता है कि साबुन होता है उसका जल विरोधी भाग कौन सा होता है। जल विरोधी का मतलब दोस्तों ये जल के साथ नहीं जुड़ता है, ठीक है, और एक होता है जल स्नेही जो जल के साथ जुड़ता है। अब देखिए काम कैसे करता है ये आपको समझ लेना। देखिए आपके कोई भी गंदगी होते हैं तो गंदगी के चारों ओर ऐसे बहुत सारे बहुत सारे बुलबुले आपने देखे होंगे, तो ये बहुत सारे बुलबुले होते हैं ना, ये बन जाते हैं। अब ये करते क्या है गाइस, यहाँ पर देखिए दो भाग होते हैं, जो बाहर वाला भाग है ना, ये आपको दिख रहा है मोटा मोटा सर्किल से बन रहे हैं, इनको बोलते हैं आपके बाहर वाला, इसको बोलते हैं जल स्नेही। क्या बोलते हैं, जल स्नेही, मतलब ये जल से जुड़ता है। और बाहर आपको ये जो छोटे छोटे हिस्से दिख रहे हैं अंदर जाके, ये इनको बोलते हैं जल विरागी। तो करता है क्या गाइस, यहाँ पर मान लीजिए बीच में कोई आपकी गंदगी है तो क्या करते हैं, गुब्बारे या बुलबुले जो बनते हैं ये क्या करते हैं, इस गंदगी को बाहर की ओर खींच के लाते हैं, ठीक है। तो बाहर की ओर खींच के लाते हैं और ये जो बाहर वाले सर्किल है, ठीक है, ये पानी से क्रिया करके उस गंदगी को बहा कर ले जाते हैं, ठीक है। मैं दोबारा से बता देता हूँ, मान लीजिए बीच में कोई गंदगी है, यहाँ पे कोई गंदगी लगी हुई है, तो क्या करते हैं, आपका दो सिरे होते हैं साबुन के, एक बोलते हैं जल विरागी, एक होता है जल स्नेही। तो जल विरागी होता है अंदर की ओर, ठीक है, ये अंदर की ओर, ये जो आपको टेढ़ी मेढ़ी दिख रहा है ना, ये अंदर की ओर होता है। और जो बाहर सर्किल है दोस्तों, इनको बोलते हैं जल स्नेही। तो जो अंदर वाला भाग होता है जल विरागी, वो क्या करता है, गंदगी को खींच के बाहर लाता है। और जो ये बाहर वाले सर्किल से बंडन को बोलते हैं जल स्नेही, ये जल से क्रिया करके दोस्तों आप क्या करते हैं, गंदगी को बाहर निकालते हैं। इस प्रकार से दोस्तों आपके साबुन से, ठीक है, आपके साबुन से गंदगी है वो हट जाती है, ठीक है, ये आपको मैंने बता दी, ठीक है। इस प्रकार से मान लीजिए कोई भी गंदगी है तो ये आपके मिसेल बन जाती है इस प्रकार से, और ये मिसेल करती क्या है, ये आपकी कोई गंदगी है तो ये करती है यहाँ से खींचती है इसको, ठीक है, और ये जो बाहर वाला हिस्सा है पानी से क्रिया करके पूरी गंदगी को बहा कर ले जाता है, ठीक है गाइस। तो ये था साबुन अपमार्जक, ठीक है, और pani ke prakar। तो गाइस आशा करते हैं कि आपको ये पूरी सीरीज अच्छी लगेगी। chemistry हमने कंप्लीट करा दी है, और फिर भी अगर कोई डाउट रह जाता है तो जैसे जैसे हम न्यू प्रीवियस ईयर साइंस करेंगे तो उसमें एक्सप्लेन कर देंगे, ठीक है। और मंडे से हम ट्राई करते हैं बायो शुरू करने का, और पहला टॉपिक हम कराएंगे जीवों की अवधारणा के बारे में, तो उसके लिए आप स्टे ट्यून कीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।